मेरा नाम है रजट and you are watching India's number one Hindi Gay Story चैनल दोस्तों आपको लगता होगा कि एक लाइक करने से क्या होगा पर आपका वो एक लाइक सबसे ज़्यादा माइने मेरे लिए रखता है और आपका कमेंट में हार्ट छोड़ना वो मुझे बहुत खुशी देता है साथी आप सभी लोगों से गुजारिश है कि प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कीजे और नौटिपिकेशन बेल को आउन कर लीजे अरजुन सर अपने स्टूडेंट जतिन के दिलासा देने के बाद काफी शान्त महसूस कर रहे थे उन्होंने जतिन को थैंक्यू बोला और फिर टाइम पूरा होने पे वो वहाँ से चले गए अब वो हलका महसूस कर रहे थे वो खुलकर रो चुके थे उन्होंने खुद को समझाया जो होता है अच्छे के लिए होता है अब रभी सर को उनकी जिन्दिगी में नहीं आना है तो वो क्या कर सकते हैं और उन्होंने फिर से खुद को हिम्मत दी और अपनी डेली टुशन्स को कम्प्लीट करने के बाद वो अपनी घर पे गए माने दर्वाजा कोला और बोली आज लेट हो गए बेटा देख कौन आया है अरजुन सर रभी को देख कर हिल गए बोले सर आप आप यहां कैसे बताईए कोई काम था रभी सर बोले यार कैसे बात कर रहे हो इतना फॉर्मल तो ना हो मेरे साथ ऐसा भी क्या कर दिया मैंने मैं तो बस तुमसे मिलने आया था तुमसे बात करने आया था अरजुन सर ने कहा हां पॉली सर मैं सुन रहा हूं आपको रभी सर बोले तुमारे कमरे में चले अरजुन सर बोले बहां जाके क्या करेंगे आप जो बात करनी है वो यहीं कर लो आपने बैसी भी कहा आप बात करने आये हो तो करो बात रभी सर बोले नहीं मुझे अकेले में बात करनी है तुमसे अरजुन सर ने कहा बोलो सर मैं सुन रहा हूं आपको रभी सर ने कहा चलो ना तुमारे कमरे में चलते हैं प्लीज चलो मैं बार-बार कह रहा हूँ अब तो चलो अरजुन सर ने कहा यहां क्या दिक्कत है आपको रभी सर बोले यहां मा है उनके सामने कैसे बोलू मैं अर्जुन सर ने कहा बैसे भी आप कौन सा कुछ ऐसा बोलने वाले हो चो माह सुन नहीं सकती ये सब देख के माह बोली क्या हुआ है बेटा क्या हुआ तुम दोनों की बीज यो कुत्ते बिल्लियों की तड़ा क्यों लड़ रहे हो भाईयों जैसे हूँ तुम यार और लड़ रहे हो अर्जुन सर हसके बोले सही कह रहे हो आप माह हम भाई जैसे ही थे पर शायद अब नहीं माह ने कहा तुम दोनों थोड़ा ठंड रखो शांती से एक कांत में बात करो मैं बाहर जाती हूँ अर्जुन सर ने मा को रोका और बोले कोई जरुवत नहीं आपको बाहर जाने की ऐसा कुछ भी नहीं है पर मा बोली नहीं मैं जा रही हूँ और जब मैं बापिस आँ सब कुछ सुलत जाना चाहिए वो घर के बाहर गई और बाहर से ही कड़ी लगा गई ये कहते हुए बिना आप सुल्जाए कोई बाहर नहीं जाएगा रभी सर अर्जुन सर की तरफ बढ़े उन्हें अपनी बाहों में लेना चाहा पर वो पीछे हट गए रभी सर ने पूछा आखिर दिक्कत क्या है क्या मैं तुम्हें बाहों में नहीं भर सकता अर्जु सर बोले क्यों भरना है आपको मुझे बाहों में पर रभी सर ने उन्हें अपनी बाहों में भर ही लिया अरजुन सर्च छटपटा रहे थे वो पूरी कोशिच कर रहे थे कि वो अपने आपको छोड़ा सके और रभी सर्च वोने अपनी बाहों में भरकर शांत कर रहे थे रभी सर्च ने कहना चालू किया अरजुन देखो कल क्या होगा मुझे नहीं पता पर आज मैं तुम्हारा साथ चाहता हूँ और आगे भी चाहूँगा तुम प्लीज धंडे दिमाग से सोचो एक बार समाज में मेरी एक इज़त है और अगर किसी को हमारे रिष्टी के बारे म पता चल गया तो क्या इज़त रह चाहेगी मेरी और एक बात मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मुझे सुमन और तुम दोनों ही पसंदो अरजुन सर ने हैरानी से पूछा अब ये सुमन कौन है रभी सर ने कहा मेरी होने वाली पत्नी पर ऐसा नहीं है कि तुम्हारी वैलियू मेरी नजरों में कम हो गई है तुम मेरे लिए अनमोल हो और हमेशा रहोगे पर सुमन के साथ भी तो मुझे रहना ही होगा अरजुन सर टोकते हुए बोले अच्छा सुमन के साथ आप बच्चे पैदा करोगे और समाज में अपनी इमेज बन बाओगे और मेरा क्या रभी ने कहा तो तुम भी शादी करो ना मैंने तुम्हें रोका है क्या हम अपना रिष्टा यूहीं कंटिन्यू रखेंगे किसी को पता ही नहीं चलेगा मैं तुमसे आज इतना प्यार करता हूँ कल भी इतना ही करूँगा बल्कि इससे भी जादा और तुम भी शादी कर लो क्योंकि तब तुम भी अकेले नहीं रहोगे अर्जुन सर हस्ते हुए बोले मेरे अकेले रहने की परवा आप ना करो मा है मेरे लिए और रही बात आपके साथ कंटिन्यू करने की तो अब मुझे सोचना पड़ेगा क्योंकि इस तरह का रिष्टा तो मैंने कभी चाहा ही नहीं था रही सर ने अर्जुन सर को अपनी गोद में बिठाना चाहा और बोले मेरी आखो में देखो क्या तुम्हें इन में तुम्हारे लिए प्यार नहीं दिखता क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम मेरे लिए सब कुछ हो अरजुन सर ने आखों में देखा और बोले प्यार का तो मैं कह नहीं सकता और कीचर बहुत दिख रहा है आखों में आपकी और अब क्या कहूं कुछ कहने और सुनने को बाकी ही कहां रखा आपने कुछ रभी सर लगातार अर्जुन सर को समझा रहे थे और अर्जुन सर भी धीरे धीरे अब फिगलने लगे थे क्योंकि उन्हें भी ये उम्मीद थी कि चलो पूरे नहीं तो आदे ही सही कुछ तो प्यार उन्हें भी मिल जाएगा रभी सर से रभी सर ने उन्हें अपनी लैप पे बिठा लिया और उनका सर अपनी तरफ किया दोनों करीब आते गए और दोनों ने आज पहली बार इसमूझ किया किस तो वो पहले भी कर चुके थे अब अर्जुन सर को भी अच्छा लग रहा था वो सोच में थे कि चलो कुछ तो मिला एट लीस्ट जब तक शादी नहीं होती तब तक तो ये मेरे ही रहेंगे अगले दिन हर रोज की तरह अर्जुन सर और रवी सर ने साथ में टाइम इस्पेंड किया और दोनों की बीच का रिष्टा और गहरा होता चला गया लेकिन अब जब वो दोनों साथ होते थे तो बीच पीच में सुमन का कॉल आ जाता था जिसमें रवी सर अर्जुन का हाथ पकड़ कर बैठे तो रहते थे पर सुमन से इतनी प्यार भरी बाते करते थे जो कहीं न कहीं अर्जुन सर को चुप जाती थी उनका वो बहुत खयाल रखने की कोशिश करते थे पर इधर अर्जुन सर के खयाल को ही दिमाग से निकाल बैठे थे वो अर्जुन सर काफी समझदार बैठती थे वो जानते थे कि ये गलत है पर वो करें भी तो क्या प्यार इंसान को मजबूर जो कर देता है उदर टुशन में जतिन उनका बहुत खयाल रखने लगा था उसने अर्जुन सर के दिल में अपनी एक अलग जगा बना ली थी वो उन्हें बिना चॉकलेट मिल्क शेक के जाने ही नहीं देता था एक रोज योही टुशन के दौरान जब जतिन की ममी टुशन का पेमेंट करने आई तो अर्जुन सर ने बातो बातो में कहा चॉकलेट मिल्क शेक तो बहुत अच्छा बनाती यो आप ये सुनकर वो बहुचक्की हो गई और अर्जुन सर को बस ऐसी टक्टकी बानके देखती रही अर्जुन सर समझ गए थोड़ा आक्वर्ड मोमेंट हो गया था पर दोनों ने बाद में बात समझा लिए अर्जुन सर के जाने के बाद जतिन की मा ने कहा तुम मुझे बता नहीं सकते थे कि तुम सर के लिए बनबाते हो मैं दो गलास भेशती रोज जतिन बोला मम्मी कि आपको सोचना चाहिए कि ये रोज इतनी दूर से आते हैं तो आपको खुद ही उनके लिए कुछ तो बनाना चाहिए क्योंकि ऐसे अच्छा नहीं लगता जतिन की मम्मी को अपनी गलती का एसास हुआ उन्होंने जतिन का माथा चोमा और बोली शुक्रिया मेरे बच्चे तु इस दुनिया का बैस्ट बेटा है अगले दिन से अब दो ग्लास दूद आने लगा था अरजुन सर को अब थोड़ी जिजक होती थी इस पर जतिन बोला सर कोई नहीं पी लो ताकत आएगी और डोले शोले बनेंगे आपके मैं तो बना नहीं सकता एक पैर जो ऐसा है और कोई मुझसे दोस्ती भी नहीं करता अरजुन सर को काफी बुरा लगा उनने जतिन से कहा तुम मेरे साथ चलोगे क्या जिम बोलो मैं बनूँगा तुमारा दोस्त जतिन ने हाँ कर दिया और बोला मैं मम्मी पापा से पूछ के बताता हूँ अरजुन सर के जाने के बाद उसने मम्मी पापा से बात की वो रैडी ही नहीं हुए पर जतिन ने उन्हें समझाया कि ऐसे वो उसे कमजोर कर देंगे इस पर फिर वो आखिर मान ही गए जतिन ने करीबन रात के दस बजे अरजुन सर को फोन किया अरजुन सर ने नया नमबर देखा तो पहले फोन उठाया ही नहीं पर दुबारा कॉल आते ही उठाया जतिन बोला सर मैंने बात कर ली अपने मम्मी पापा से और अब आप ट्यूशन का टाइम बदल सकते हो क्या अरजुन सर तो भूली चुके थे उन्होंने बोला ट्यूशन का टाइम क्यों बदलना है जतिन बोला क्योंकि अब मैं रोज रात में आपके साथ जिम जो जाओंगा अरजुन सर ने एक पल को सोचा फिर बोले ठीक है कोई बात नहीं मैं ट्यूशन का टाइम बदल दोंगा पर चलो कि कैसे मैं तो पैदल ही जाता हूँ जतिन ने कहा पापा है ना पापा ने कहा है कार से जाएंगे और फिर बाद में आपको घर छोड़ते हुए मैं बापिस आ जाओंगा इधर जिम चालू हो गया था और कार में अरजुन सर बार बार रभी सर को अपने फोन से फोन करते रहते थे और रभी सर सुमन के साथ इतना बिजी रहने लगे थे कि वह अरजुन सर के फोन को भी इगनूर कर देते थे एक रोज जतिन ने पूछा सर क्या आपकी कोई गल्फरेंड है अरजुन सर हस पड़े और बोले तुम्हें क्या लगता है जतिन ने कहा गल्फरेंड है या नहीं ये तो पता नहीं पर कोई तो है जिसे आप बहुत याद करते हो अरजुन सर मुस्कुरा रहे थे और सोच रहे थे एक बच्चे को मेरा प्यार दिख रहा है पर जिस इनसान से इतना प्यार करता हूँ उसे क्यों नहीं दिख रहा अरजुन सर ने जतिन से कहा अच्छा तुम यंग जनरेशन के हो एक सवाल का जवाब दो तुम्हें अगर किसी से प्यार हो जाए और भूपी तुमसे प्यार करे पर रिष्टे को कोई नाम ही ना दे और किसी और से शादी करने को तयार हो जाए और बोले तुमसे कि तुम्हारे साथ भी उसे रिष्टा कंटिन्यू रखना है तो तुम क्या करोगे जतिन ने कहा सर इसका जवाब तो एकदम सिंपल है और आपको भी पता है ये सवाल ही खुद में कितना गलत है तो इसका आंसर सही कैसे हो सकता है तो उस इंसान को छोड़ना ही बैतर है क्योंकि इससे सिर्फ और सिर्फ तकलीप ही होगी और कुछ नहीं और अंत में आप अकेले रह जाएंगे अरजुन सर बोले अरे ये मेरे बारे में नहीं है जतिन ने उनके हाथ पे हाथ रखा और बोला मैं समझता हूँ सर अब टेंशन ना लो अब खुद को फ्री कर दो सारे बंधनों से और एक नई शुरुआत करो क्योंकि जिन्दगी आगे बढ़ने का नाम है इदर अरजुन सर ने जतिन को अब रोज जिम ले जाना शुरू कर दिया था छे महीने बीच चुके थे पर अभी भी जब भी रभी सर का फोन आता था अरजुन सर दिवानों की तरह बलबला के फोन उठाया करते थे और उनसे बात किया करते थे स्कूल में तो वो उनके पास रहते ही थे पर बात अब ज़रा कम होती थी कहानी में कि क्या हुआ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजे वीडियो को लाइक कीजे और कॉमेंट रूर कीजे